गुड इवनिंग बच्चों, कैसे हो? Online वालों, मेरी आवाज़ आ रही है क्या?
Yes sir.
Yes sir आ रही है। Yes sir.
ओके, तो लास्ट क्लास में हमने FINANCIAL STATEMENT का चैप्टर शुरू किया था और मैंने आपको ये बताया था कि जो FINANCIAL STATEMENTS होती हैं उसमें हमने कैपिटल एक्सपेंडिचर, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को डिस्कस कर लिया था। और मैंने आपको बताया था कि FINANCIAL STATEMENT में हमारी तीन स्टेटमेंट बनती है। Number one trading account, number two P and L account. कुछ लोग trading and P and L account को कंबाइंड बनाते हैं। और तीसरी बनती है balance sheet. Right Ridhima,
Yes sir.
Ishan, समझ आ रहा है बेटा?
Yes sir.
आइए, क्या क्या मैंने कहा आपको? ट्रेडिंग, आप बोलिए ना मैं कराऊंगा। ट्रेडिंग एंड चुप, profit and profit and loss account number one, और नंबर टू भाई लिख ले यार तू यहाँ के, बैलेंस शीट। जो आपका trading and P and L account होता है, ये हम हमें सवाल में गिवन क्या होगा? हमें गिवन होगा ट्रायल बैलेंस। और मैं कई बार एग्जामिनर क्या करता है, आपको ट्रायल बैलेंस नहीं गिवन देता, आपको पैराग्राफ फॉर्म में आपको इंफॉर्मेशन देता है। तो सबसे पहले आपको ट्रायल बैलेंस बनाना पड़ेगा। राइट रिद्धि?
Yes sir.
वो बहुत रेयर टीचर होते हैं जो आपको ट्रायल बैलेंस नहीं देंगे। अगर आपको पैराग्राफ फॉर्म में सवाल दे दिया तो आपको सबसे पहले ट्रायल बैलेंस बनाना पड़ेगा। ट्रायल बैलेंस बनने के बाद ही आप अपना अगला प्रोसेस शुरू करेंगे। राइट आयुषी?
Yes sir.
अब देखिए, ट्रेडिंग और पी एंड एल अकाउंट होता है, इसके लिए लिखा जाता है trading and P and L account, underline the word for the year ended thirty first December होगा या थर्टी फर्स्ट मार्च होगा, at the end of the accounting period. Is it clear? और बैलेंस शीट के लिए क्या, बैलेंस शीट आपकी क्या होती है? पोजिशनल स्टेटमेंट। ये भी बात समझ में आ गई आपको? मोहक समझ आ गया? सुखबीर, रिधिमा समझ आ गया ये?
Yes sir.
अब
Yes.
इसकी प्लेसिंग कैसे कैसे होगी? हमने पूरी accountancy को पांच चीजों में डिवाइड करा।
क्लियर? आयुषी, हमने जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाई उसका पर्पस क्या था? प्रॉफिट और लॉस कैलकुलेट करना, बिजनेस की परफॉर्मेंस कैलकुलेट करना, यस और नो?
Yes sir.
तो आपको जब हमने चैप्टर नंबर वन पढ़ा था तो उसमें प्रॉफिट का फार्मूला लिखा था, क्या लिखा था? Revenue minus expenses, revenue minus, आपको पता है पूरी accountancy इन पांच शब्दों में घिरी हुई है, capital, liability, assets, expensive, revenue. तो देखिए एक्सपेंस यहां आ गया, रिवेन्यू यहां आ गया, इनका जो डिफरेंस होगा या तो प्रॉफिट होगा या लॉस होगा। यस और नो? रिधिमा यस और नो?
Yes sir.
Ishan, बाकी क्या बच गए? बाकी बच गए आपके, और इसके लिए जो, इसके लिए ये किसके लिए बनाया जा रहा है, ये किसके पार्ट बन गए? ट्रेडिंग एंड, यानी कि trading and profit and loss में क्या आएगा? या तो एक्सपेंस आएंगे या रेवेन्यू आएगा। और एक्सपेंस भी कौन से आएंगे? रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। कैपिटल एक्सपेंडिचर तो एसेट होती है, ये मैंने लास्ट क्लास में आपको प्रूव कर दिया था। यस और नो?
Yes sir.
अब बचा क्या सर? मेरे पास बचे कैपिटल, लायबिलिटी और एसेट। मेरे पास बचे कैपिटल, लायबिलिटी और एसेट। मेरे पास बचे कैपिटल, लायबिलिटी और एसेट। मेरी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? तो यानी कि कैपिटल, लायबिलिटी और एसेट कहां जाएंगे आपके? कैपिटल, लायबिलिटी और एसेट, ये आपकी कहां जाएगी? ये क्या बनेगी इसकी? बैलेंस शीट बन जाएगी, पोजिशनल स्टेटमेंट बन जाएगी at the end of the accounting period. मेरी बात समझ में आ गई सुहाना? श्रेया समझ में आ गया? राइट? रिधिमा समझ में आ गया?
Yes sir.
Ishan, Ishan
Yes sir.
बेटा या तो कैमरा ऑन कर लो, नहीं तो मीटिंग लीव कर दो, कोई दिक्कत।
सर आवाज आ रही है?
हाँ कैमरा लीव कर दो बेटा मीटिंग, अगर नहीं कैमरा ऑन करना, मुझे गुस्सा मत दिलाओ आप।
Yes sir.
आइए अब मैं आपको सबसे पहले आपको ट्रेडिंग और पी एंड एल अकाउंट बनाना बताऊंगा मैं। देखिए जो ट्रेडिंग और पी एंड एल अकाउंट होता है, ट्रेडिंग एंड ये ट्रेडिंग एंड जो पी एंड एल अकाउंट होता है ये दो पार्ट्स में बनता है, ये दो पार्ट्स में बनता है। Trading and profit and loss account दो पार्ट में बनता है। जैसे हमारी body lower abdominal upper abdominal है कि नहीं है, ये धड़ है, ये नीचे धड़ के नीचे लोअर एब्डोमिनल अपर एब्डोमिनल है कि नहीं है। तो जो अपर एब्डोमिनल है ये मेरा कौन सा अकाउंट कहलाएगा, ट्रेडिंग अकाउंट। और जो लोअर एब्डोमिनल है वो कौन सा अकाउंट हो जाएगा, P and L account. Sir मुझे आप एक चीज बताइए कि अकाउंट्स में क्यों जरूरत पड़ी इसको दो हिस्सों में डिवाइड करने की? एंड में तुमने नेट प्रॉफिट पे ही पहुंचना है तो इसको दो हिस्सों में डिवाइड क्यों करा, इसके पीछे का लॉजिक क्या था, इसके पीछे का कारण क्या था? सचिन आवाज आ रही है बेटा?
Yes sir.
तो मैं आपको बताता हूं ट्रेडिंग और पी एंड एल में सबसे पहले ये जो ट्रेडिंग और पी एंड एल होता है, आपको मैं एक चीज आज पल्ले बांध लो, गांठ बांध लो जिंदगी में, जब तक अकाउंट्स पढ़ोगे, accountancy चाहे फाइनेंशियल पढ़ो चाहे कॉस्ट पढ़ो, जिस भी अकाउंट से, अकाउंट बोले तो जिस भी अकाउंट से, अकाउंट बोले तो टी शेप, जिस भी अकाउंट से अकाउंट्स बोले तो टी शेप, टी शेप में से अगर आपका ये that is called the ledger account, yes और नो आयुषी?
यस.
जिस टी शेप ऑफ अकाउंटिंग से आपको प्रॉफिट और लॉस मिलता है, बैलेंसिंग फिगर, जिस भी टी शेप अकाउंटिंग से, चाहे उसका कोई भी नाम हो, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हो, अगले साल आप पढ़ेंगे revaluation account, P and L adjustment account, realisation account, costing P and L account, जिस भी टी शेप अकाउंटिंग से आपको प्रॉफिट या लॉस मिलेगा वो आपका अकाउंट्स में कौन सी नेचर का होगा, नॉमिनल नेचर का होगा। जिस भी अकाउंट से आपको बैलेंसिंग फिगर मिलेगी और वो बैलेंसिंग फिगर या तो प्रॉफिट होगी या लॉस होगी, तो उस अकाउंट का जो नेचर हुआ, जैसे एसेट का नेचर रियल अकाउंट एसेट होती है कि नहीं होती रिद्धि?
Yes.
तो जिस अकाउंट से आपको प्रॉफिट और लॉस मिलेगा और प्रॉफिट और लॉस वो हमारा नॉमिनल नेचर का होगा। और वैसे भी नॉमिनल नेचर की नॉमिनल अकाउंट की डेफिनेशन क्या थी? ऑल एक्सपेंसेस और losses are debit, all income और gains and credit under traditional approach. Right कर रहा हूं आयुषी?
यस.
तो ये बताइए यहां क्या आएंगे, इसका मतलब यहां क्या आएंगे?
खर्चे आएँगे। कौन से खर्चे आएँगे? रेवेन्यू, राइट। और यहाँ क्या, यहाँ क्या आएगी? इनकम, जिसे हिंदी में क्या बोलते हैं? आय। यहाँ पर क्या आएगी? कौन सी इनकम आएगी? रेवेन्यू इनकम, जो daily day by day expense, day by day business की इनकम होती है। जैसे मेरी tuition income is my revenue receipt. Basically यहाँ क्या आएगी? रेवेन्यू रिसीट आएगी कि नहीं आएगी? रिधिमा यस और no?
Yes sir.
Riddhi yes और नो?
Yes sir.
अब मैं दोनों में जो पार्ट्स हमने डिवाइड करा है उसको हमने क्यों डिवाइड करा, तो मैं आपको यहाँ पर एक डिस्कस करना चाहूँगा कि यहाँ पर हमने अपने एक्सपेंस को दो मेजर कैटेगरी में डिवाइड करा। यहाँ पर मैंने अपने एक्सपेंस को दो मेजर कैटेगरी में डिवाइड करा, यानी कि मैंने अपने एक्सपेंस को और इनकम को, एक्सपेंस ओब्लिक इनकम को दो डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी में डिवाइड करा। The first category is called direct income या रेवेन्यू, मैं direct revenue and direct expenses, और दूसरा indirect revenue and indirect expenses. मेरी बात समझ में आ रही है बेटा? एंजल, मेरी बात समझ में आ रही है?
Yes sir.
हमने जो trading and P and L account बनाया, दो भागों में डिवाइड करा, उस पर डिवाइड करने का जो रीजन था वो ये था कि हमने एक्सपेंस को दो डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी में सेग्रीगेट करा, क्लासीफाई करा। The first type of expense is called direct expenses, direct income, and second type of expenses is income is, uh, second type of expenses is called indirect expenses, indirect income, right? ये कॉपी करो आप बेटा। एंजल, ईशान, कैमरा ऑन कर लो बेटा। सुखबीर, नहीं तो मैं अब, अब, अब रिमूव कर रहा हूं तुम्हारे को अब।
सर फाइव मिनट्स में करिए लैपटॉप से ज्वाइन करके।
ओके ईशान, तेरे को क्या प्रॉब्लम है
हाँ जी सर, एक मिनट।
यार? तुम्हें हिंदी क्यों नहीं समझ में आती है? फिर बच्चे कहते हैं सर चिड़चिड़े हो गए हैं, अगले साल हम ज्वाइन नहीं करेंगे, धमकियों के नोटिस भिजवा देते हैं।
कुछ नहीं।
सर
<laughs> हमारे राघव बदवार जी समझ गए हैं।
सर
हाँ जी बोलो बेटा।
सर एक बार पिछली वाली स्लाइड भी दिखा दीजिए।
ये वाली, पिछली वाली,
हम्म।
ये वाली कह रहे हो?
यस।
देखो ये वाली शुरू, ये हो गया ट्रेडिंग पी एंड एल अकाउंट। हाँ मेन है ये। ये मेरा क्या है? ये मेरा trading and P and L account इकट्ठा है ये। इसको दो मेजर कैटेगरी में डिवाइड किया गया। और सचदेवा साहब, ओ सचदेवा साहब,
यस सर।
आपकी टेबल पे जो मोबाइल पड़ा हुआ है उसे कृपया अपनी बैग में डाल ले। हाँ अब सही है, दिख रहा है, पहले तो तेरे हाथ में था ये।
ये देखो, ये मेरे हाथ में ये है पावर बैंक।
अच्छा ठीक है, ओके।
भाई जी फोन क्लास ले रहा हूँ।
अरे मेहता साहब कह रहे हैं तुझे रास्ते में आते हुए देखा था, तू कहाँ घर में वापस कैसे पहुँच गया?
मैं तो वैसे निकला ही नहीं सुबह से।
अब वो कह रहा सुबह से मैं घर से निकला, तूने उसके किसी भूत को देख लिया क्या? <laughs> अब सही है। इधर आइए, ये नोट कर लिया, ये देखो आयुषी नोट कर लिया ये बेटा।
यस।
अब मैं आपको ये चीजें समझाऊँगा, डायरेक्ट रिवेन्यू और डायरेक्ट एक्सपेंसेस। जब तक ये हमें रिद्धि समझ नहीं आएगा तो हमें इस चैप्टर को समझना मुश्किल हो जाएगा। शुरू कराऊं कुणाल सुधन,
Yes sir.
आइए। अब आपको मैं एक चीज और बताता हूं। आपको पता है ट्रेडिंग अकाउंट का एक दूसरा नाम भी होता है जिसे बोलते हैं मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट। ट्रेडिंग अकाउंट का दूसरा नाम ट्रेडिंग अकाउंट उनके लिए यूज होता है दक्षता, जो ट्रेड करते हैं, मतलब माल को बनाते नहीं है, माल को सिर्फ खरीदते बेचते हैं। जैसे राम मोबाइल स्टोर जो था वो मेरा क्या था, ट्रेडिंग था कि नहीं था? तो वो लोग ट्रेडिंग अकाउंट बनाएँगे। आयुषी समझ में आ रही है?
यस।
जैसे शेयर्स को ट्रेड कर रहे हो, मोबाइल ट्रेड हो रहा है। अब जैसे मैं हूँ, मेरी फैक्ट्री नरेला के अंदर है, बिकॉज मैं एक प्रोडक्ट बनाता हूँ तो मैं एक मैन्युफैक्चरर हो गया, तो मेरे भी तो खर्चे होंगे कि नहीं होंगे? खर्चे चाहे जिसकी भी मर्जी हो, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों होंगे। दक्षिता मेरी बात समझ में आ रही है? दक्षिता
Yes sir.
मतलब सबसे पहले हम ये समझेंगे, यूनिट चाहे जो मर्जी हो, नेचर ऑफ बिजनेस जैसा भी हो, आपके बिजनेस के अंदर कुछ खर्चे डायरेक्ट होते हैं और बहुत सारे खर्चे इनडायरेक्ट होते हैं। जो खर्चा डायरेक्ट नहीं है वो इनडायरेक्ट हो गया। तो मैं आपको डायरेक्ट की अगर डेफिनेशन बता दूं तो इनडायरेक्ट डेफिनेशन ऑटोमेटिकली जनरेट हो गई कि नहीं हो गई? यस और no Angel, Sachin, yes और नो?
Yes sir.
पहले मैं मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के हिसाब से आपको डेफिनेशन बनाता बताता हूं आपको। एक चीज बताइए, मैं एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हूं, राइट? मेरा काम, मैं एक फूड प्रोसेसिंग बिजनेस से बिलोंग करता हूं। मान लीजिए मैं तुम्हारी सबसे फेवरेट चीज आज की डेट में, जो बच्चों को लगता है कि मैं एक नेस्ले कंपनी की मैगी कंपनी हूं। तुम लोग सब्जियां तो खाते नहीं, माँ बाप पागल हो जाते हैं, पर मैगी की प्लेट ऐसे चाट जाते हो कि उसे धोने की भी जरूरत नहीं होती। बर्तन वाली भी कहती है, बहन जी ये प्लेट साफ तो है, इसे क्या धोना है? वो कहता है नहीं मेरे बच्चे ने अभी इसमें मैगी खाई है, लग तो रहा नहीं है मैगी खाई है, पूरी की पूरी जीभ चाट चाट के इतनी कर दी है, चमका दी है कि रिम वार भी क्या उसे चमकाएगी जो तुम्हारी टंग चमका देती है उसे। बात सही कह रहा हूं गलत कह रहा हूं आयुषी? ये बात
सही बात है सर।
सही बात है ना रिद्धि? जो मैगी का स्वाद, जो मैगी से आप प्लेट साफ करते हो, वो घर के टिंडे और कद्दू से नहीं करते। तो मैगी कंपनी है, अब मैगी कंपनी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है एक तरह की, तो वो मैगी बनाने के लिए मटेरियल लेगी बेटा, मैदा लेके आएगी कि नहीं आएगी? ये चीज मैदे की होती है कि नहीं होती? तो वो मैदे, मैदा जो है उसका डायरेक्ट मटेरियल है कि नहीं है? उस प्रोडक्शन से उसका डायरेक्ट कोरिलेशन है कि नहीं है? Riddhi, you got my point?
Yes sir.
अब मान लो मैं, मैं एक कहता हूं, मैं एक गारमेंट एक्सपोर्टर हूं, तो मेरे लिए जो क्लोथ होगा वो डायरेक्ट मटेरियल होगा कि नहीं होगा? मेरी बात समझ में आ रही है दक्षिता? तो ये मेरा डायरेक्ट एक्सपेंसेस हो गया कि नहीं हो गया आर्यन सचदेवा?
Yes sir.
Yes sir.
यानी कि डायरेक्ट एक्सपेंसेस का मतलब वो खर्चे हैं जो मेरी उस आइटम के साथ डायरेक्टली कोरिलेट होते हैं। अब जैसे आपके घर के अंदर आपके जो रियल ब्रदर और जो आपके ब्रदर और सिस्टर है वो आपके रियल ब्रदर सिस्टर है, तो वो आपके डायरेक्ट रिलेशनशिप में है कि नहीं है, ब्लड रिलेशन में? पर आपके बुआ का बच्चे और आपके मामा के बच्चे, आपके कजन है, वो आपका इनडायरेक्ट रिलेशन है कि नहीं है?
तो आप अपने रियल ब्रदर से जो बात कर सकते हो, वो कज़न से नहीं कर सकते। डिफरेंशिएट है कि नहीं है? ऐसे ही बिज़नेस के अंदर कुछ खर्चे जो डायरेक्ट नेचर के होते हैं, वो खर्चे हुए कौन से? जो आपकी आइटम के साथ जिसमें आप ट्रेड कर रहे हो या जिसे आप बना रहे हो, उसके साथ डायरेक्ट कोरिलेट कर सकते हो। अभी मैं और एग्जांपल देना चाहूँगा आपको, जैसे हमारा राम मोबाइल स्टोर का काम था कि नहीं था? रिद्धि, हमारा राम मोबाइल स्टोर का काम था कि नहीं था?
Yes sir.
तो जो मैंने परचेज करा मोबाइल, वो उस आइटम के साथ डायरेक्ट कोरिलेट है कि नहीं है? तो ये मेरा परचेज ऑफ़ मटेरियल मेरा डायरेक्ट खर्चा हो गया कि नहीं हो गया? अब मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में आ जाओ, मैं एक गारमेंट एक्सपोर्टर हूँ, मैंने कपड़ा खरीदा, वो मेरा डायरेक्ट एक्सपेंसेस है कि नहीं है? सुखबीर, डायरेक्ट एक्सपेंसेस है कि नहीं है?
Yes sir.
फिर उस कपड़े को किसने बनाया? दर्जी ने बनाया, टेलर ने बनाया। तो क्या उस शर्ट को बनाने के लिए, उस शर्ट को बनाने के लिए जो टेलर ने अपनी लेबर ली, वो आपका डायरेक्ट एक्सपेंस है कि नहीं है? मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही बच्चों आप लोगों को? उसमें जो स्टिचिंग हुई, उसमें जो बटन लगे, वो उसका डायरेक्ट कोरिलेशन है कि नहीं है? रिद्धि,
Yes sir.
Riddhima yes और नो?
Yes sir.
तो डायरेक्ट एक्सपेंस का मतलब क्या हुआ? जो हम आइटम या तो ट्रेड कर रहे हैं या मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, वो उसके साथ डायरेक्ट कोरिलेट है, डायरेक्ट उसके साथ उसके साथ रिलेशन बन रहा है उसका, that is called the direct expenses. Is it clear? अब आपको मैं बताता हूँ इनडायरेक्ट खर्चे क्या हैं। मेरी एक बहुत बड़ी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, राइट? मैं मशीनों में, मैं मैन्युफैक्चरर आदमी हूँ, मेरे यहाँ लेबर काम कर रही है जो मशीनों पे काम कर रही है। आयुषी समझ में आ रही है?
Yes sir.
उस मशीन पे काम करने के लिए, उसने उस प्रोडक्शन को करने के लिए उसमें अपना डायरेक्ट अपना एफर्ट डाला कि नहीं डाला? सचिन मेरी बात समझ में आ रही है?
Yes sir.
पर एक जो बाहर मेरे फैक्ट्री के बाहर एक वॉचमैन बैठा है, जो जब सचिन आनंद मेरी फैक्ट्री में आता तो उसे सलाम ठोकता है, सलाम बाबूजी। तो ये बताओ उस सलाम बाबूजी ने जो उस, वो जो पीएन है, जो मेरा वो क्या कहते हैं गार्ड है फैक्ट्री का, क्या उसने प्रोडक्शन के अंदर कंट्रीब्यूट किया क्या? नहीं किया ना। तो ये खर्चा कौन सा हो गया? इनडायरेक्ट। बेटा थीम समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? मैंने अपनी कंपनी के अंदर एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हायर कर रखा है, क्या उस चार्टर्ड अकाउंटेंट ने प्रोडक्शन के अंदर कोई कंट्रीब्यूट करा? क्या वो मशीन पे चढ़ गया क्या बनाने के लिए?
तो वो कौन, खर्चा कौन सा हुआ बेटा? इनडायरेक्ट। मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? रिधिमा समझ आ रहा है बेटा?
Yes sir.
अब आप कहोगे सर काम तो सारे कर रहे हैं, अब how to differentiate कि भाई इसने प्रोडक्शन में इसने डायरेक्ट खर्चा है, मैं कैसे पहचानूंगी? अब एक चीज बताइए, यहां पर भी जो हिंदी के पर्यायवाची शब्द होते हैं यहां पर भी चलते हैं। अगर मैंने अपनी लेबर को पेमेंट दी, फोर्थ क्लास लेबर को पेमेंट दी, तो उसे मैं प्रोनाउंस करूंगा as a wages, as a wages. पर जब एक चार्टर्ड अकाउंटेंट को सैलरी दूंगा तो उसे वेजेस नहीं कहूंगा, उसे उसको कहूंगा सैलरी। देखो एक सैलरी कितना बढ़िया शब्द लगता है, लगता है इज्जत मिल रही है। जैसे मैंने व्हाट्सएप पे स्टेटस डाला कि आज की डेट में अगर कोई इंसान आपसे मिलता है और वो अपना मोबाइल साइड में रख देता है तो इसका मतलब उसने आपको पैर छूने से ज्यादा की इज्जत दे दी। अगर आप मोबाइल देखते हो तो स्टेटस देखना आज व्हाट्सएप का जो मैंने डाला हुआ है। दूसरा स्टेटस डाला हुआ है कि आजकल प्री बोर्ड चल रहे हैं और बच्चों की हालत क्या हो रही है, उसमें उनके फेस इंप्रेशन आ रहे हैं ड्यूरिंग प्री बोर्ड। देख लिया ना मोहक तूने, ये हालत हो रही है ट्वेल्थ के बच्चों की। तो मैं आपसे ये भी कहना चाहूंगा कि ट्वेल्थ में अपने आप को संभाल लेना, नहीं तो जो आज मेरा व्हाट्सएप का स्टेटस लगा हुआ है तुम्हारी हालत भी वही हो जाएगी, राइट। तो डायरेक्ट समझ में आ गया, डायरेक्ट खर्चे वो खर्चे होते हैं जो आप अपनी प्रोडक्शन के साथ, अगर आप मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हो, उसको डायरेक्ट रिलेट कर सको। आयुषी समझ में आया?
यस.
और जो डायरेक्ट रिलेट नहीं कर पाएंगे वो कौन से हो जाएंगे? इनडायरेक्ट। रिद्धि, आयुषी समझ आ गया कि नहीं आ गया?
यस.
अब मैं आपको बताता हूं, तो सर हम कैसे सेग्रीगेट करेंगे, हमारे तो सिर में खुजली होने लग जाएगी, हम तो इस लेवल पे पहुंचे ही नहीं है अभी तक।
Yes sir.
तो मैं आपको एक चीज बताता हूं, इसे याद करने का तरीका बताता हूं। देखिए, अगर मान लो खर्चों की तो कोई डेफिनेशन होती नहीं है, मतलब लिमिट ही नहीं है खर्चों की, तो मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि अगर आपको डायरेक्ट खर्चे पता हो तो जो डायरेक्ट खर्चा नहीं है वो कौन सा हो गया, इनडायरेक्ट हो गया कि नहीं हो गया ऑटोमेटिकली। जैसे मैं कहता हूं, एग्जांपल देता हूं, हमारे स्कूल के अंदर मान ले हमारी क्लास के अंदर 50 स्टूडेंट्स हैं, हमारी क्लास के अंदर 50 स्टूडेंट्स हैं और 50 स्टूडेंट में 3-4 स्टूडेंट ऐसे होते हैं, 4-5, जो बड़े निखत और निकम्मे होते हैं, जो क्लास को आगे चलने नहीं देते, शरारती, ना खुद पढ़ते हैं ना पढ़ने देते हैं। होते हैं कि नहीं होते हर क्लास में दक्षिता?
Yes sir.
अब मान लो मुझसे प्रिंसिपल मैम आके पूछती है, और मैं एक अकाउंट टीचर हूं तुम्हारे स्कूल का, मुझसे प्रिंसिपल मैम पूछती है कि ये बताओ आर्यन सचदेवा जी का कैसा हाल है। मैंने कहा आर्यन सचदेवा यार ये तो शरारती की लिस्ट में है। एक बाबा मेरे को पचास बच्चों का नाम याद करने की जरूरत नहीं है, मैं वो पांच गंदे बच्चों का नाम याद कर लूंगा, तो जो गंदे नहीं, जो गंदे हैं, जो बाकी बच्चे वो अच्छे हो गए कि नहीं हो गए। मेरे से टीचर ने पूछा, प्रिंसिपल मैम ने, ये आर्यन सचदेवा कैसा है? मैंने कहा ये तो बेवकूफ़ों की लिस्ट में है मैडम, ये तो बड़ा शरारती बच्चा है। फिर उन्होंने पूछा हाँ भाई कुणाल सूदन कैसा है? मैंने कहा कुणाल सूदन ये तो मेरे गंदे बच्चों की लिस्ट में नहीं है सर, ये अच्छा बच्चा है। तो मुझे सबका नाम जरूरत याद करने की जरूरत नहीं है, मैं सिर्फ निकम्मों को याद कर लूंगा, बाकी सारे अच्छे हैं, जैसे दाग अच्छे हैं। ऐड है कि नहीं है सर्फ एक्सेल के? तो ट्रेडिंग अकाउंट जो बनता है उसमें जो, जो मेरे बिजनेस के डायरेक्ट एक्सपेंसेस होते हैं वो लिमिटेड होते हैं रिद्धि, वो लिमिटेड होते हैं। अगर मैं डायरेक्ट एक्सपेंसेस याद कर लूं, नंबर ऑफ आइटम में डायरेक्ट एक्सपेंसेस जो होते हैं वो बड़े रेयर होते, लिमिटेड होते हैं, रेयर नहीं कहता हूं, लिमिटेड होते हैं। इसका मतलब जो डायरेक्ट एक्सपेंस नहीं है, अगर डेफिनेशन से नहीं समझ में आएगा तो वैसे समझ में आ जाएगा। तो जो डायरेक्ट खर्चा नहीं है वो क्या है? इनडायरेक्ट। मेरी बात समझ में आ गई कुणाल, रिद्धि,
Yes sir.
Sachin, समझ आ गया बेटा?
Yes.
Yes sir.
तो जब मैं अपना कंपेयर, आपको मैंने ये फार्मूला लिखाया बेटा, बताइए ये फार्मूला मैंने आपको बताया, profit is equal to revenue minus expenses, ये बोला कि नहीं बोला? आयुषी ये बोला कि नहीं बोला?
यस।
दक्षिता ये बोला कि नहीं बोला?
Yes sir.
Ridhima ये बोला?
Yes sir.
जब मैं, अब मैंने कहा, मैंने आपको ये trading account P and L account मैंने दो हिस्सों में बांटा। जब मैं अपनी डायरेक्ट रिवेन्यू को, डायरेक्ट रिवेन्यू को कंपेयर करूंगा डायरेक्ट एक्सपेंसेस के साथ, तो इस मंथन से जो मुझे आंसर मिलेगा, that answer is called either gross profit और ग्रॉस लॉस। मेरी बात समझ में आ रही है? अगर मैं अपने बिजनेस की डायरेक्ट इनकम को, डायरेक्ट रिवेन्यू को डायरेक्ट एक्सपेंसेस के साथ कंपेयर करूंगा, तो उससे जो मेरी एक बैलेंसिंग फिगर निकल कर आएगी, या तो वो प्रॉफिट निकल कर आएगी, अगर आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया तो लॉस।
आमदनी अठन्नी, खर्चा बीस पैसे, तो profit. And this profit is called gross profit. This profit is called, Riddhi मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही?
Yes sir.
यानी कि ट्रेडिंग अकाउंट का पर्पस क्या हुआ? जीपी निकालना, ग्रॉस प्रॉफिट निकालना, जिसमें मैंने क्या करा, अपनी डायरेक्ट रेवेन्यू को कंपेयर करा उस पीरियड के डायरेक्ट एक्सपेंसेस के साथ। और यहां पर मैंने अकाउंट्स बनाते वक्त मैचिंग और एक्रूअल दोनों को कंसीडर करा है। अभी सिखाऊंगा कैसे, जब एडजस्टमेंट ऑफ कैप एडजस्टमेंट के हम सवाल करेंगे तो वहां पर मैं एक्रूअल और मैचिंग दोनों को कंसीडर करूंगा। रिधिमा समझ आ रही है कि नहीं आ रही?
Yes sir.
अब अगर मैं डायरेक्ट एक्सपेंसेस की लिस्ट याद कर लूं, समझा लूं, समझा दिया जो मैंने कहा डायरेक्ट कोरिलेट है, अगर ये समझा दूं तो इसका मतलब बाकी खर्चे क्या हो जाएंगे, इनडायरेक्ट हो जाएंगे। यस और नो रिधिमा, यस और नो?
Yes sir.
अब आइए, ट्रेडिंग अकाउंट हो चाहे मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हो, ये, ये चीज नोट कर लिया आपने। अभी मैं इसको इलेबरेट करूंगा ना, डायरेक्ट एक्सपेंसेस और डायरेक्ट रेवेन्यू को। चलूं आगे चलूं, आयुषी आगे चलूं बेटा।
Yes sir.
अब जो मेरे डायरेक्ट एक्सपेंसेस होते हैं, the example of direct expenses. अब एक चीज बताओ, जो मेरा, अगर मैंने न्यू बिजनेस स्टार्ट किया है तो मेरा ओपनिंग इन्वेंट्री नहीं होगी, न्यूली बिजनेस में ओपनिंग इन्वेंट्री कहां से आएगी? और अगर मेरा एग्जिस्टिंग बिजनेस होगा तो पिछले साल का जो माल बचा हुआ होगा वो अगले साल का ओपनिंग बनेगा कि नहीं बनेगा? मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? रिद्धि मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही?
Yes sir.
अभी जो मैं बात कर रहा हूं वो मैं कर रहा हूं कि मेरा रनिंग बिजनेस है। मेरा क्या है? रनिंग बिजनेस, रनिंग बिजनेस है। तो मैं यहां आपको एक ट्रेडिंग अकाउंट का परफॉर्मा बना के दिखा रहा हूं। सबसे पहले क्या आएगा, जो मेरा पिछले साल का इन्वेंट्री होगा वो ओपनिंग इन्वेंट्री बनेगा, जिसे आप स्टॉक बोलते हैं, opening stock. Inventory is the wider term. Inventory include, inventory include raw material, Inventory include raw material, semi finish goods, finish goods, loose tools, stores and spares. ये आपके क्या होते हैं? इन्वेंट्री होती है कि नहीं होती? तो ये डायरेक्ट चीज है कि नहीं है आपकी? उसके बाद दूसरी क्या आएगी? डायरेक्ट खर्चा क्या है? To purchases less purchase return, that is called net purchase. ये अमाउंट आपका आउटर कॉलम में आ जाएगा। ये भी मेरा डायरेक्ट खर्चा है कि नहीं है? ये भी मेरा डायरेक्ट खर्चा है कि नहीं है? अगर आपको ट्रेडिंग अकाउंट समझ आ गया तो पी एंड एल तो एक मिनट में हो जाएगा।
सर
उस, हाँ जी
सर आपने इन्वेंट्री एक्सपेंस में क्यों डाला है?
बेटा, इन्वेंट्री जो है ऐसा है बेटा, एक बार बता, मैं बताता हूँ क्यों डाला है। मुझे प्रॉफिट निकालना है आयुषी।
Yes sir.
मैंने दस हजार का, मैं आप देसी तरीके से समझा रहा हूं तेरे को, मैंने दस हजार का माल मेरे पास पड़ा हुआ था, राइट?
Yes sir.
मैंने पचास हजार का माल और खरीद लिया,
Yes sir.
साठ हजार का हो गया।
Yes sir.
उसमें से मेरा बीस हजार का माल बच गया,
Yes sir.
तो इसका मतलब चालीस हजार का माल की कॉस्ट का माल मैंने बेच दिया।
Yes sir.
कितने में बेचा? मान लो मैंने दस हजार का, एक लाख रुपए का, मतलब मैंने मान लो ये पचपन हजार का बेच दिया और कोई खर्चा नहीं किया। तो देसी तरीके से बढ़िया बुद्धि से मैंने पंद्रह हजार रुपए कमा लिए।
Yes sir. Yes sir.
आयुषी मेरी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई?
Yes sir.
मैं अकाउंट्स को गया भाड़ में, सिंगल एंट्री से अगर मैं बात बोलूं, देसी तरीके से समझाऊं तो भैया दस का माल खरीदा था, पचास का मैंने और खरीद लिया, साठ हजार का माल था, ये मेरी क्या थी? कॉस्ट थी कि नहीं थी?
Yes sir.
साल के एंड में देखा मेरे पास बीस हजार का माल बच गया, तो इसका मतलब मैंने चालीस हजार कॉस्ट का माल बेच दिया।
Yes sir.
पर कितने में बेचा? फिफ्टी फाइव में। तो एक तरह से मैंने पंद्रह हजार का प्रॉफिट कमा लिया आयुषी।
Yes sir.
पर अकाउंट्स क्या है? एक सिस्टमेटिकल साइंस है कि नहीं है?
Yes sir.
अब इसको डाटा को प्रेजेंट करने का तरीका भी तो है कि नहीं है? मैं ऐसे ऐसे तो नहीं दिखा सकता,
Yes sir.
ऐसे दिखाऊंगा तो ऐसा लगेगा जैसे रिक्शे वाले ने दिखा दिया। अभी मैं प्रूव कर दूंगा, अभी मैं बहुत चीजें बताऊंगा आयुषी, इसके अंदर बहुत गहरी पूरी जितनी तेरे तेरे दिमाग में जितनी भी बातें चल रही है ना, मैं सबको एलेबरेट कर दूंगा अभी।
Okay.
आइए, तो ये ओपनिंग इन्वेंट्री आ गई, ये मैंने परचेस करा, दक्षिणा परचेस करा।
Yes sir.
अब मान लो मैंने मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तो मैंने इसके ऊपर वेजेस दिए होंगे बेटा, आयुषी वेजेस दिए होंगे?
Yes sir.
मैंने इसके ऊपर भाड़ा दिया होगा, जिसे हम बोलते हैं कैरिज इनवर्ड, जिसे हम बोलते हैं एक्सपेंसेस ऑन परचेज। मैंने एक मान लो इंडिया से बाहर से एक शिपमेंट मंगाई, मैंने कस्टम ड्यूटी पे करी कि नहीं करी? तो बताइए वो उस बेचने के लिए वो उसकी डायरेक्ट खर्चा हुआ कि नहीं? जब तक ये ड्यूटी नहीं देता मैं उस माल को बेच ही ना पाता। रिद्धि यस और नो?
Yes sir.
और अगर मैंने बाय शिप मंगाया माल, भाई पानी वाले जहाज से भी तो आ सकता है, तो अगर मैंने जहाज से मंगाया, हवाई जहाज से मंगाया, तो मेरे कौन से डायरेक्ट खर्चे होंगे? कस्टम ड्यूटी, और क्या होगा? टू क्लियरिंग चार्जेस। जो कस्टम ड्यूटी पे क्लियरिंग चार्जेस दे रहा हूं वो भी तो मेरे डायरेक्ट खर्चे हुए कि नहीं हुए? दक्षिता समझ आ रहा है?
Yes sir.
और अगर मैंने शिप से मंगाया कस्टम ड्यूटी तो तब भी देनी पड़ेगी, आयुषी देनी पड़ेगी नहीं देनी पड़ेगी?
Yes sir.
पर वहां पर जिसे हम बंदरगाह बोलते हैं हिंदी में, जिसे हम बंदरगाह बोलते हैं, उसे अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? हार्बर, या उसे क्या बोलते हैं अकाउंट में हम क्या बोलते हैं? डॉक चार्जेस। बंदरगाह पे जो खर्चे, अब वहां पर शिप में माल आया, तुमने चार दिन तक माल नहीं उतारा, उनके गोडाउन में पड़ा रहा, तो वो आपसे पैसा लेंगे नहीं क्या? डॉक चार्जेस। मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही बेटा? रिद्धि, रिद्धिमा,
Yes sir.
Yes sir.
Dakshita, Aryan Sachdeva समझ आ रही है?
Yes sir.
Yes sir.
Okay, तो मैं आपके बुक में पूरा एग्जाम्पल ये बना हुआ है, मैं आपको दिखाता हूं अभी आपको। मैं सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट सिखाना चाहता हूं। और अगर कोई फैक्ट्री के नाम से, अच्छा ये एक होती है बेटा ऑक्ट्रॉय ड्यूटी, सर ये क्या बला होती है? मान लीजिए बेटा मैंने लुधियाना से माल खरीदा, आयुषी, मैंने इंटर स्टेट माल खरीदा, तो जब हम स्टेट टू स्टेट जब माल की डिलीवरी ट्रक पार करता है तो उसे हिंदी में बोलते हैं चुंगी कर। हिंदी में क्या बोलते हैं? चुंगी। आप देखना कभी आप दिल्ली से बाहर जाओगे तो वहां आपको जैसे जहां टोल टैक्स लिखा होता है, टोल टैक्स तो अलग चीज होती है, वो सड़क की उसके लिए होता है। जब आप स्टेट चेंज करते हो तो जैसे ही आप दिल्ली में एंट्री करोगे या दिल्ली से जैसे हरियाणा में एंट्री करोगे, हरियाणा से पंजाब में एंट्री करोगे, तो वहां बॉर्डर के साथ में ट्रक्स एक लाइन में लगे होते हैं। देखा है आपने ट्रक लगे होते हैं लाइन में? जो तुम्हारी पर्सनल गाड़ी होती है वो शाई शाई करके निकल जाती है, और जो ट्रक वाले होते हैं वो साइड में गाड़ी लगाते कि नहीं लगाते? तो वो सरकार को क्या देते हैं? दिल्ली में तुम माल बेचने आए हो, फ्री में आ जाओगे, ऑक्ट्रॉय ड्यूटी चुंगी दोगे यहां पर।
ऐसे ऐसे गधे हैं मेरे पास, रिद्धि, रिधिमा, एक बच्चा कह रहा है सर ये चुंगी है कि चुम्मी है? <laughs> ये था दो साल पहले, नहीं अभी वाले नहीं पुराने, कह रहा सर चुम्मी कर, मैं कहा चुम्मी नहीं है बे, चुंगी है ये। <laughs> वो पंजाबी था, जैसे तुझे पता है पंजाबी में दुपट्टे को क्या बोलते हैं? पल्लू नहीं, चुन्नी, चुन्नी बोलते हैं पंजाबी च। तो ये पंजाबी जो भाषा है ना हमारी, टू वे मीनिंग वाली भाषा है ये। <laughs> तो इसे क्या बोलते हैं? ऑक्ट्रॉय ड्यूटी, मतलब जो हम दिल्ली से इंटर स्टेट माल आया तो जब स्टेट टू स्टेट कन्वर्ट होता है तो बॉर्डर पे टैक्स लगता है, जिसे हम बोलते हैं ऑक्ट्रॉय ड्यूटी। ये विद इन द इंडिया लगता है, अगर बाहर से माल आया तो कस्टम ड्यूटी लगती है। रिद्धिमा समझ आ रहा है बेटा? रिद्धि,
Yes sir.
ये कुछ खर्चे ऐसे हैं जो आपके क्या हैं। अगर मान लो फैक्ट्री के नाम से कोई भी खर्चा है, फैक्ट्री रेंट, आपका वर्ड क्या होना चाहिए? फैक्ट्री। फैक्ट्री के नाम से, क्योंकि ट्रेडिंग अकाउंट का दूसरा नाम क्या है? मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट। तो जहाँ मैन्युफैक्चरिंग कहाँ होगी? जहाँ फैक्ट्री होगी। रिधिमा समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा?
Yes sir.
तो फैक्ट्री एक्सपेंस के नाम से कोई भी एक्सपेंस होगा वो आपका डायरेक्ट होगा। ये कुछ खर्चे हैं जो आपके डायरेक्ट खर्चे होते हैं, और दो ही आपकी डायरेक्ट इनकम होती है, by sales less sales return. ये आ गया यहां पर, मेरी बात समझ में आ गई आयुषी?
Yes sir.
अब देख जो तू बात कह रही थी कि सर ओपनिंग स्टॉक कैसे आया, इधर देख, और बच में बाद में बचा क्या? क्लोजिंग स्टॉक या क्लोजिंग इन्वेंट्री। अब जो इसका जो डिफरेंस आएगा, अब इधर देखो बेटा आयुषी, अब आपकी मैं बात को पूरा पूरा कर रहा हूं, मैं आपकी बात का जवाब दे रहा हूं। अबे तू कहां जा रहा है यार, छोटा हो जा, हो जा छोटा। अबे छोटा क्यों नहीं हो रहा है तू, बदतमीज है। हाँ अब हो रहा है। ये कह रहा है सर कान पकड़ो तभी बड़ा छोटा बड़ा होऊंगा। ये भी बता निकम्मा हो गया मेरी तरह। आइए ये बताइए, ये टी शेप में आ गया। अब ये बता आयुषी, आपकी बात का जवाब दे रहा हूं, जो मैंने अभी दो मिनट पहले कहा, ओपनिंग स्टॉक इतना खरीदा, इतना उसके ऊपर खर्चा किया,
Yes sir.
इतने का बच गया। ये देख, ये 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 खर्चा किया,
Yes.
इसमें से ये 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 बच गया,
Yes sir.
और उसका मैंने कितने में बेच दिया? इतने में बेच दिया,
Yes sir.
तो बाकी क्या आ गया? ग्रॉस प्रॉफिट आ गया कि नहीं आ गया? प्रेजेंटेशन समझ आ गई कि नहीं आ गई? अब समझ में आ गया?
Yes sir.
इसी चीज को जो आपने मेरे से ये पूछी, इसी चीज को मैंने ऐसे प्रेजेंट कर दिया। कोई डाउट यहां तक? दक्षिता कोई डाउट?
No sir.
हाँ बोलो। हाँ अब तो फ्रेट आ तो गया, कैरेज इनवर्ड, फ्रेट, ट्रांसपोर्ट। अगर फ्रेट लिखा है, खाली कैरेज लिखा है, कैरेज आउटवर्ड नहीं लिखा, खाली कैरेज लिखा है, मैं बताऊंगा यार, टेंशन मत ले। मैंने तो सिंपल आपको एक एग्जांपल दिया। आयुषी आपकी किताबों में बना हुआ है, मैं अभी आपको भेजता हूं, देखो कैसे दिखाता हूं। जो मैं आपको पॉइंट बता रहा हूं वो लिख लो आप। सबसे पहला पॉइंट कि अगर आपको खाली कैरेज लिखा है, कैरेज ना इनवर्ड लिखा है ना आउटवर्ड लिखा है, ये क्या है? डायरेक्ट। अगर आपको लिखा है कैरेज आउटवर्ड, इसे हम बोलते हैं expense on purchase, expense on purchase. एक लिखा होता है कैरेज आउटवर्ड, कैरेज आउटवर्ड का होता, ये क्या होता है आपका इनडायरेक्ट, इसको बोलते हैं एक्सपेंस ऑन सेल्स। आप ये देखो, इससे, इस, इससे पकड़ो बेटा, आउटवर्ड से आयुषी। आउटवर्ड का मतलब जो माल को बाहर भेजने का भाड़ा लगा उसे कैरेज आउटवर्ड बोलेंगे। और माल भेजने का भाड़ा आप कब देंगे? जब हम माल बेच देंगे। रिद्धि मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही?
Yes sir.
Ridhima मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही?
Yes sir.
और अगर खाली कैरेज लिखा है तो वो डायरेक्ट है, खाली फ्रेट लिखा है, खाली फ्रेट लिखा है तो वो क्या है? डायरेक्ट है। और अगर आपको लिख दिया फ्रेट आउटवर्ड तो वो क्या है? इनडायरेक्ट है। मेरी बात समझ में आ रही है बेटा? आयुषी समझ आ रही है?
Yes.
Dakshita समझ आ रहा है बेटा?
Yes sir.
Ridhima, Sukhbir, Sachin.
Yes
Yes sir.
अब मैं अगला लेके चलता हूं। अगर मैं लिखता हूं रेंट तो ये क्या है?
इनडायरेक्ट है। अगर मैं रेंट लिखता हूं, ऑफिस का रेंट लिखता हूं, रेंट पे किया, ये मेरा क्या है? इनडायरेक्ट है, क्योंकि डायरेक्ट की लिस्ट में नहीं है। रिद्धि समझ आ रहा है बेटा ये? कुणाल?
Yes, sir.
और अगर मैं यहां पे लिखता हूं
Yes sir.
तो ये क्या हो जाएगा? डायरेक्ट। समझ आ रहा है रिधिमा बेटा ये? सचिन?
Yes sir.
अगर मैं लिखता हूं इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस, तो ये क्या है? इनडायरेक्ट। आयुषी ये क्या है? इनडायरेक्ट। बट अगर मैं लिखता हूं fuel and power, fuel and power कहां यूज होती है? इंडस्ट्री में यूज होती है। फ्यूल एंड पावर फैक्ट्री में यूज होती है। दक्षिता, यस और नो? धीरे धीरे रिधिमा दिमाग की क्लैरिटी साफ हो रही है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट में।
Yes sir.
Yes.
तो ये क्या, अगर फ्यूल एंड पावर है तो ये क्या आएगा? डायरेक्ट। और डायरेक्ट खर्चे कहाँ आते हैं? ट्रेडिंग में। और इनडायरेक्ट कहाँ आएंगे? पी एंड एल में। पहले मैं ट्रेडिंग की बात करूंगा, मैं पी एंड एल अभी नहीं समझा रहा आपको। मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? दक्षिता समझ आ गया कि नहीं आ गया?
Yes sir.
आइए अब हम इसके ऊपर कुछ सवाल करेंगे। अबे यार कहाँ गई वो फाइल? हाँ ये रही। अब आप ये देखिए, आ जाइए स्क्रीन पर आ जाइए। अब आप trading account, trading account is prepared not the gross profit और gross loss of the business. यानी कि ट्रेडिंग अकाउंट मुझे कब पता लगेगा? जब मैं डायरेक्ट रिवेन्यू को डायरेक्ट रिवेन्यू माइनस एक्सपेंस करूंगा तो मेरा ग्रॉस प्रॉफिट आ जाएगा बेटा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? यानी कि अगर मैं डायरेक्ट रिवेन्यू को डायरेक्ट एक्सपेंस के साथ कंपेयर करता हूं तो मुझे क्या निकल कर आएगा? जीपी। और उसके बाद की स्टेज में उसके साथ अगर मैं इनडायरेक्ट इनकम को इनडायरेक्ट एक्सपेंस के साथ कंपेयर करूंगा तो मेरा नेट प्रॉफिट निकल के आ जाएगा। पहले हम जीपी की बात करते हैं, ज्यादा तेज नहीं भगाऊंगा, जीपी की बात करते हैं, राइट दक्षिता?
Yes sir.
आइए अब हम सवाल करते हैं यहाँ पर। ये वैसे तो आपको आपकी बुक्स में सब में बना ही होगा।
ये देखिए रिमेंबर वाला पढ़िए। Carriage inward carriage, it means the carriage on purchase, it will shown in the trading account, that is direct expenses. बेटा मेरी बात समझ में आ रही है? ये मैंने डिस्कस कर लिया आपके साथ। कैरेज आउटवर्ड भी डिस्कस कर लिया, it means carriage on sale, it will shown in the, अभी मैंने आपको पी एंड एल नहीं बताया, पर ये ट्रेडिंग में तो नहीं आएगा, इस बात से तो एग्री हो कि नहीं हो? सो बात की एक बात, जो खर्चे ट्रेडिंग में आ गए और जिसका जो ट्रेडिंग में नहीं आए वो कहाँ चले जाएंगे? पी एंड एल अकाउंट में। आर्यन सचदेवा, रिधिमा, रिद्धि समझ आ गया कि नहीं आ गया? सुखबीर,
Yes, sir.
यस सर आ गया। Yes sir.
ट्रेड एक्सपेंसेस नाम है इसका क्या? ट्रेड। आप लोग सोचोगे ट्रेड है मतलब ट्रेडिंग एक्सपेंसेस है, no, trade expenses not a trading expenses. Trade expenses confuse with the student, it indirect expenses should be shown in the P and L account debit side. Ayushi समझ में आ गया?
Yes.
और अगर किसी भी एक्सपेंस के साथ आपका वर्ड लिखा हो क्या, inward, that is your direct expenses. Aryan Sachdeva मेरी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई?
यस सर आ गए।
आ गई। अब आइए इलस्ट्रेशन नंबर टू कराऊंगा और आज का लास्ट सवाल है। पहले इससे पहले कि आपको मैं बनाना सिखाऊंगा, आपको जब आप तीन चार ट्रेडिंग अकाउंट बना लेंगे आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। आपको कोई आइटम सर्च नहीं करनी है, आप समझ रहे हो, आपको कोई आइटम सर्च नहीं करनी है। आपके दिमाग में सर्च इंजन लगा हुआ है, भगवान ने इतना बड़ा सर्च इंजन दे रखा है, इसके आगे तो गूगल भी फेल है, क्योंकि गूगल भी तो हमारे दिमाग ने बनाया है, इसका मतलब हमारे दिमाग से बड़ा कोई गूगल नहीं है। तो आपको जो सवाल करना है कैसे करना है, ये सवाल आपकी स्क्रीन पर आ गया। आपको जो जो आइटम है आपको ये ध्यान रखना है ये क्या है, डायरेक्ट इनकम है कि डायरेक्ट एक्सपेंसेस है। Is it clear? जब आप तीन चार सवाल कर लेंगे आपका हाथ अपने आप, जैसे अब आप गाड़ी चलाते हो, जब आप लर्निंग पे होते हो तो आप थोड़ा सावधानी से चलाते हो, जब आप एक्सपर्ट हो जाते हो तो अपने आप स्टीयरिंग घुमा लेते हो, रिवर्स कर लेते हो। तो वही चीज़ें मैं आपको यहाँ कराऊंगा। मेरे को यहाँ क्या बनाना है, you are required to prepare. अभी मैं इसकी बात नहीं कर रहा, अभी मैं इसकी बात नहीं कर रहा, मुझे क्या बनाना है, ट्रेडिंग अकाउंट बनाना है। तो देखिए मैं कैसे बना रहा हूं। आपने ये सवाल को देख लिया, मैं सवाल की आइटम को सर्च नहीं करूंगा। मैंने यहां लिखा क्वेश्चन नंबर टू, मैंने यहां लिखा trading account for the year ended. अगर आप ये वर्ड नहीं लिखोगे तो बेटा आपका आधा नंबर कट जाएगा।
Particulars amount in rupees, particular amount in rupees. ये मेरा फॉर्मेट बन गया बेटा। आयुषी मेरा फॉर्मेट बन गया बेटा ये।
यस।
बनाओ फॉर्मेट आप भी, लिखना ऊपर ऐसे trading and trading account for the year ended इकतीस मार्च 2020। और आपको मैं बताना चाहूंगा आज क्या वार हो गया है, बीस लिखा हुआ है ना वहां सवाल में, बीस है कि बाईस है? फॉर्मेट बना लिया बेटा आपने। अब मैं आइटम को मैंने बार बार बोला ढूंढूंगा नहीं, जो आइटम जहां आएगी उसे प्लेस करता जाऊंगा according to the search engine जो मेरे माइंड में चल रहा है, जो मैंने कॉन्सेप्ट आपको सिखाया है। राइट बेटा? चले आर्यन सचदेवा जी।
Yes sir.
सबसे पहले आइटम क्या लिखी है? ओपनिंग स्टॉक। डायरेक्ट खर्चा होता है कि नहीं होता? मैंने ले लिया यहां to opening stock account. Ridhima, Riddhi समझ आ गया बेटा?
Yes sir.
Yes sir.
That is पांच हजार। कोई डाउट? आर्यन सचदेवा कोई डाउट?
नहीं सर, अभी नहीं।
चलिए अगली आइटम क्या दे रखी है? सेल्स। अब आपको मैं बता रहा हूं सेल्स के साथ सेल्स रिटर्न भी तो हो सकती है, नेट सेल वर्ड नहीं लिखा ये आयुषी, यहां पे वर्ड नेट सेल नहीं लिखा, जबकि हमारी आती है sales minus sales return, that is net sale. Yes, तो हम सर्च नहीं करेंगे, अभी सर्च नहीं करेंगे कि हमें सवाल में सेल्स रिटर्न दिया हुआ या नहीं दिया हुआ। परचेज के केस में भी हम सर्च नहीं करेंगे कि हमें परचेज रिटर्न दिया या नहीं दिया। हम लिटरली क्या करेंगे, सेल्स हमारी डायरेक्ट रिवेन्यू होती है तो मैं यहां लिखूंगा by sales account, inner column में लिखूंगा, इनर कॉलम में लिखूंगा, कौन से कॉलम में लिखूंगा? इनर कॉलम में। रिधिमा मेरी बात समझ में आ रही है?
Yes sir.
मैंने इनर कॉलम में लिखा, कितनी सेल लिख दी इनर कॉलम में? Fifty six thousand. Sorry sir, inner में लिखो ना आप, फिफ्टी सिक्स थाउजेंड लिख लिया मैंने। आयुषी मैं ढूंढूंगा नहीं कि सेल्स रिटर्न मेरे को ढूंढ रही है, जैसे जैसे आइटम आ गई, अगर सेल्स रिटर्न आ गई तो मैं माइनस करके बाहर वाले कॉलम लिख दूंगा, नहीं तो यही फिगर लिख दूंगा बाहर। कोई डाउट यहां तक? रिद्धि कोई डाउट? रिधिमा कोई डाउट?
No sir.
आइए आगे, ये भी आइटम मेरी प्लेस हो गई। तीसरी आइटम क्या आ गई? परचेस। मैं परचेज रिटर्न को, ये नेट परचेज नहीं लिखा, मैं परचेज रिटर्न को ढूंढूंगा नहीं, इसे क्या करूंगा, इनर कॉलम में लिख दूंगा। और ये मेरी कहां आती है, मेरा एक्सपेंस है, तो मैं यहां लिखूंगा to purchases account. Inner column में कितना लिख दूंगा बेटा, थर्टी वन थाउजेंड लिख दिया मैंने यहां पर। बताइए, लिख दिया मैंने यहां पर। सुहाना लिख दिया, श्रेया समझ आ रहा है? हाँ जी सचिन जी समझ आ रहा है? मैं आपको सबसे आसान चैप्टर है जिसे दुनिया सबसे मुश्किल कहती है, आपको प्रूव हो जाएगा आज के पंद्रह दिन बाद कि सबसे आसान चैप्टर अकाउंट्स में है ही ये, इससे आसान चैप्टर तो था ही नहीं, सिर्फ कॉपी पेस्ट ही तो करना है।
Yes sir.
आइए कैरिज, देखिए कैरिज के साथ कोई वर्ड नहीं लिखा, ना इनवर्ड लिखा ना आउटवर्ड लिखा है, तो कैरिज हमेशा डायरेक्ट माना जाएगा। मैंने बोल दिया तो यहां लिख दूं मैं। देखिए एक मिनट, इधर देखिए, इधर देखिए बेटा आयुषी, इधर देखो बेटा रिधिमा, यहां पर मैं थोड़ी सी जगह छोड़ दूंगा क्योंकि अगर परचेज रिटर्न मिल गया मेरे को तो मैं माइनस करने के लिए मेरे पास स्पेस होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? और अगर नहीं होगा तो मैं यहां ऐसे लिखूंगा लेस परचेज रिटर्न माइनस और आउटर कॉलम में लिख दूंगा, ताकि मेरा भद्दा भी ना लगे कि एक ये देखो जी इतना बड़ा पोंचा छोड़ दिया आपने। मेरे को इसी बहाने याद भी रहेगा कि परचेज में से परचेज रिटर्न माइनस करनी है। मेरी बात समझ रहे हो? समझ रहे नहीं होगा कोई नहीं, मैं अपने फॉर्मेट में दिखा दूंगा। दो फायदे होंगे इसके, एक तो मेरा भद्दापन नहीं लगेगा और एग्जामिनर पे भी एक मेरा पॉजिटिव है कि हाँ भाई इसको नॉलेज है, परचेज में से परचेज रिटर्न माइनस करते हैं। तो एनीवे अभी मैं यहाँ कुछ नहीं लिख रहा, मैं एक छोटी सी जगह छोड़ रहा हूँ। रिधिमा समझ आ गया बेटा?
Yes sir.
थोड़ी सी जगह छोड़ दी मैंने, यहां लिख दिया टू कैरेज अकाउंट। कितना था कैरेज? सर तीन हजार रुपये कैरेज था, ये मैंने लिख दिया। कोई डाउट? आयुषी कोई डाउट?
नो।
दक्षिता कोई डाउट?
No sir.
Sukhbir कोई डाउट?
No sir.
आइए ये भी आइटम हो गई। अब देखिए क्या वर्ड लिखा है ये, फैक्ट्री रेंट। डायरेक्ट खर्चा हो गया कि नहीं हो गया? सोना खर्चा हो गया, लिख दो फैक्ट्री रेंट सात हजार।
कोई डाउट यहां तक? चले, यहां तक कॉपी कर लिया सभी जनों ने?
Yes sir.
दक्षिता यहां तक हो गया बेटा?
Yes sir.
Kunal, Sachin,
Yes sir.
आइए आगे, ये भी हो गया। आइए, ये क्या लिखा है? तो ये भी डायरेक्ट हो गया कि नहीं हो गया? क्योंकि बेटा आपको पता है ट्रेडिंग अकाउंट का दूसरा नाम मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट भी है कि नहीं है? तो जहां प्रोडक्शन होगी वहां प्रोडक्शन खर्चे होंगे, तो ये मेरा डायरेक्ट खर्चा हो गया कि नहीं हो गया रिधिमा?
Yes sir.
कोई डाउट इसमें?
No sir.
चलिए लिखिए, क्या लिखूं? टू प्रोडक्शन एक्सपेंस अकाउंट कितना लिखूं बेटा? 500 लिख दिया मैंने, लिख दिया मैंने। चलिए आगे, फ्रेट, खाली फ्रेट अ-, अकेला लिखा हुआ है तो वो डायरेक्ट होगा, ये भी आपका डायरेक्ट हो गया। टू फ्रेट, फ्रेट अकाउंट कितना लिख दूं मैं? 1500 लिखो। Freight, coal, gas, fuel direct 1800 ये लिखो। वेजेस 5600 ये भी डायरेक्ट हो गया। लिख दूं, मैं भी लिख दूं, मुझे बताओ यहां क्या लिखूं? To freight, coal, wages. Coal gas account में फ्रेट में कितना था मेरा? 1500, 1800, और क्या है? वेजेस 5600, राइट। ये आ गया बेटा। यहां तक बताओ कोई डाउट किसी को? एक बार सवाल को देख लो और राइट में देखो सारी प्लेस हो गई कि नहीं हो गई। अभी एक आइटम रह गई है बस क्लोजिंग स्टॉक को छोड़कर। एक बार आप अपने कॉपी के अंदर आंसर को देखिए एक बार कि सारी आइटमें प्लेस हो गई कि नहीं हो गई।
रिद्धि प्लेस हो गई कि नहीं हो गई?
Yes sir.
सुहाना प्लेस हो गई बेटा? श्रेया, दर्श, कोई दिक्कत? अब एक चीज रह गई क्लोजिंग स्टॉक, अगर आपके पास कोई माल बचा है। अब यहां पर आपको एक पुराना कॉन्सेप्ट याद कराऊंगा। यहां पर रिधिमा, हमने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था, याद है आपको? प्रूडेंस कॉन्सेप्ट क्या होता है रिधिमा?
Yes sir.
क्या होता है prudence concept? Ridhima prudence concept बताओ बेटा। हैं,
सर मैं बताऊं?
रुक जा, तेरी बारी भी आएगी बेटा, टेंशन या क्यों ले रहा है? रिधिमा बताऊं क्या प्रूडेंस कॉन्सेप्ट क्या होता है?
सर कि इनकम एंड एसेट जो होते हैं वो ओवरस्टेट नहीं होते हैं फाइनेंशियल।
नहीं बेटा, वो तो विंडो ड्रेसिंग होती है। मैं बताता हूं बेटा, प्रूडेंस कॉन्सेप्ट ये कहता है। अच्छा सदेवा साहब, आपने जरा उत्सुकता आ रही थी, जरा बताइए आप।
Sir, do anticipate your loss, do not anticipate your profits.
हाँ बेटा रिधिमा, हमारे अकाउंट्स में तू स्टार्टिंग की वीडियो देखियो, बेसिक कॉन्सेप्ट की चार नंबर वीडियो। प्रूडेंस कॉन्सेप्ट ये कहता है कि अगर आपका भविष्य के अंदर कोई प्रॉफिट होना है, एक्सपेक्टेड है, उससे आपने खुश नहीं होना, उसे आपने कंसीडर नहीं करना, राइट? बट अगर आपको कोई फ्यूचर में लॉस हो रहा है तो उसके लिए छाती अभी से पीटनी शुरू कर देना, हाय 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 मर गए मर गए मर गए मर गए। पर अगर आपको कोई खुशी की खबर आनी है तो किसी को बतानी नहीं है, किसी को बतानी नहीं है, चुपचाप रहना है, जीप पे उंगली पे जीप पे उंगली रखनी है। फॉर एग्जाम्पल मान ले आपके पापा डिफेंस में और इंटरनली खबर आती है कि आपके पापा की प्रमोशन हो रही है, तो किसी को बतानी नहीं है जब तक प्रमोशन का सर्टिफिकेट हाथ में ना आ जाए। उसके बाद पार्टी करो। पता लगा प्रमोशन का हवा सुनी, प्रमोशन की पार्टी दे दी, पता लगा प्रमोशन तो आई ही नहीं, झंड हो जाएगी नहीं हो जाएगी? <laughs> मेरी बात लाइफ में समझ आ रही है नहीं आ रही?
यस।
तो यही चीज हमारे बिजनेस में लगती है कि अगर कोई खुशी की खबर आ रही है तो उससे हम एक्साइटेड नहीं होंगे, पर अगर कोई दुख की खबर आ रही है तो उसके लिए मेंटली प्रिपेयर पहले हो जाएंगे। आयुषी समझ आ गया कि नहीं आ गया? तो हमारे रिधिमा प्रूडेंस कॉन्सेप्ट ने हमें एक प्रिंसिपल जनरेट करके दिया था, the valuation of closing stock. याद आ गया आपको? Valuation of Valuation of closing stock. इस, ये किसने हमें जनरेट करके दिया था वैल्यूएशन? प्रूडेंस ने। आयुषी याद आ गया, सबसे फर्स्ट चैप्टर में किया था हमने रिद्धि,
Yes sir.
उसमें हमने क्या कहा था? कॉस्ट और market value whichever is lower, कि जो हम क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यूएशन लेंगे प्रूडेंस कॉन्सेप्ट में तो कॉस्ट और मार्केट वैल्यू दोनों में से जो कम होगा वो लेंगे, राइट दक्षिता?
Yes sir.
अब पहले ये कॉपी करो रिधिमा, ये कॉपी कर बेटा ये वाली बात। तुषार समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? हाँ जी, किसी को कोई डाउट? यहां तक समझ आ गया रिधिमा?
Yes sir.
दक्षिता यस और नो बेटा?
Yes sir.
अब दक्षिता इधर देखो, आपको नीचे क्लोजिंग स्टॉक दिया हुआ है, ये क्या लिखा है
Cost price.
और ये क्या लिखा है?
Market price.
Prudence concept क्या कहता है? इन दोनों में से जो कम होगा उस पर हम क्लोजिंग स्टॉक को वैल्यू करेंगे।
Yes sir.
तो मेरे को किस पे वैल्यू करना है? क्लोजिंग स्टॉक किस पे दिखाना है? आठ हजार पे या सेवेंटी एट हंड्रेड पे?
7800.
सेवेंटी एट हंड्रेड पे। रिधिमा इस बात से आप एग्री हो?
Yes sir.
क्योंकि प्रूडेंस ने सिखाया था, क्योंकि आपका माल पड़े पड़े बढ़ गया तो फ्यूचर का दो सौ रुपए का प्रॉफिट हो रहा है कि नहीं हो रहा, पर उसको आप कंसीडर नहीं करोगे। और अगर वाइसे वर्सा होता, ये कॉस्ट प्राइस आपका सेवेंटी एट है और यहाँ पर ये आपका मार्केट प्राइस छह हजार है, तो देखिए यहाँ पर अब लॉस छह हजार ले लोगे नहीं ले लोगे आप? छह हजार कंसीडर कर लोगे? इसका मतलब आपने फ्यूचर का लॉस पहले ही कंसीडर कर लिया कि नहीं कर लिया?
Yes sir.
पर फ्यूचर के गेन को कंसीडर, इसलिए प्रूडेंस कॉन्सेप्ट ये कहता है do anticipate losses, do not anticipate income. Ayushi yes और नो?
Yes.
तो यहां पर बताइए, यहां पर मैं आप क्लोजिंग स्टॉक कितना दिखाऊंगा? यहां पर, यहां पर मैं क्लोजिंग स्टॉक कितना दिखाऊंगा?
सेवेंटी एट हंड्रेड दिखाऊँगा नहीं दिखाऊँगा? रिधिमा यस और नो?
Yes sir.
मेरा सवाल खत्म हो गया? मेरा सवाल सारी आइटम लोकेट हो गई? दक्षिता मेरी सारी आइटम लोकेट हो गई? रिद्धि?
Yes sir.
अब मैंने क्या कहा था परचेज में, यहां लिखूंगा लेस परचेज रिटर्न माइनस, तो आउटर कॉलम में कितना लिख दूंगा? 31। आयुषी समझ आ गया?
यस।
और यहां पर less less sales return minus, outer column में कितना लिख दूंगा? 56,000 लिख दिया। अब मुझे इस टी शेप का बैलेंस करके बताओ कि आपका बैलेंस प्रॉफिट आ रहा है। अगर इनकम ज्यादा होगी, इधर का ज्यादा होगा तो ग्रॉस प्रॉफिट आएगा, इधर का ज्यादा होगा तो ग्रॉस लॉस आएगा। रिधिमा मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही?
Yes sir.
अब बताओ रिवेन्यू ज्यादा है कि आमदनी ज्यादा है कि खर्चा ज्यादा है? रेवेन्यू ज्यादा है। एक बच्चा कह रहा है सर इधर का ज्यादा है, कितना आ रहा है जरा चेक करके बताओ। 63,800। तो एक बच्चा कह रहा है सर हमारा तो जीपी आ रहा है, ग्रॉस प्रॉफिट कितना? I love pink, answer हमेशा मैं पिंक से लिखता हूं। कितना कह रहे हो? ये आपकी क्या आई है? चेक करो। एक बच्चे ने जवाब दिया, आप भी जरा चेक करो, यस और नो। सभी बच्चे प्लीज चेक करेंगे। तुषार, श्रेया चेक कर, रिधिमा चेक कर, बताइए कोई डाउट? चेक कर मेहता साहब, चेक करके बताओ तभी जाने दूंगा मैं। कैलकुलेट करो दक्षिता, कैलकुलेट करो बेटा,
Yes sir.
तभी जाने दूंगा। जब तक अपने हाथ से कैलकुलेट नहीं करोगे तब तक प्रैक्टिस नहीं होगी आपकी। और ये क्या निकल कर आएगा आपका ग्रॉस प्रॉफिट। मैं वेट कर रहा हूं, कोई नहीं, 2 मिनट 3 मिनट फालतू लग जाएंगे कैलकुलेशन में, क्योंकि जब तक आपको कैलकुलेशन नहीं करोगे आपका आंसर नहीं आएगा, आपको आदत नहीं पड़ेगी।
दक्षिता,
Yes sir.
एक बच्चे ने मेरी वीडियो देखी, एक पेरेंट्स ने मेरी वीडियो देखी, उन्होंने कहा सर आप बच्चों को बहुत ज़्यादा एड्रेस करते हो, इतना मत करा करो, क्या सही कह रहे हैं गलत कह रहे हैं वो?
नहीं सर, करना चाहिए इतना एड्रेस। कोई आपका नाम लेके जब बुलाता है तो आपका, अगर बच्चा नहीं भी पढ़ रहा होगा तो उसका ध्यान जाएगा कि सर बुला रहा है, सर को रिप्लाई करना।
हैं, कहते सर आप इतनी बार बच्चों को इतनी बार एड्रेस करते हो, इतनी Online में नहीं करना चाहिए। मैंने कहा सर वो सीए के बच्चों के लिए तो सही है, पर ये छोटे नाजुक बच्चे हैं इलेवेंथ क्लास के जो कोविड से परेशान होके आए हैं, तीन साल घर में बंद रहे हैं, अगर मैंने इनको नहीं बुलाया तो ये मेरे को भूल जाएंगे। क्या सही कह रहा हूँ दक्षिता? कह रहे हैं सर क्यों बुलाते हो इतना, क्यों इतना बीपी हाई करते हो, इतना पै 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 करते हो, एक बार पूछ लिया उसके बाद पूरा सवाल खत्म करने के बाद पूछा करो।
नहीं
मैं कहा जी मुझे स्टेप बाय स्टेप समझाना है।
नहीं सर, आप सही करते हो।
क्या कह रहे हो दक्षिता?
नहीं सर, आप सही करते हो।
सही कर रहा हूँ ना? मैंने कहा मैं अपने बच्चों से फीडबैक लूंगा, ट्रू एंड फेयर फीडबैक तो मुझे Online वाले ही देंगे। क्यों आयुषी? रिद्धि आपका क्या बेटा व्यू है,
सर करना चाहिए एड्रेस।
करना चाहिए एड्रेस? कुणाल, आयुषी आप क्या कहते हो, मैं कुछ ज़्यादा एड्रेस करता हूँ या ठीक ठीक एड्रेस करता हूँ हर बच्चे को?
नहीं सर, ठीक ठीक है
मेरे को पेरेंट्स ने बड़ा कहते हैं सर इतना मत बोला करो बच्चों को, इतना मत पूछा करो, अगर आपने कम से कम एक घंटे की क्लास ली तो कम से कम आपने कम से कम एक बच्चे का नाम कम से कम चालीस बार तो ले लिया। मैं क्या क्या करूं, अगर नहीं बोला तो मुझे पता कैसे लगेगा कि ये पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा है, इसे समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा। मैंने कहा ये कोई बारहवीं के बच्चे, ये कोई ग्रेजुएशन या आईआईटी के बच्चे थोड़ी ना है, ये तो नाजुक बच्चे हैं, और वो भी कोविड वाले लॉकडाउन वाले बच्चे हैं ये तो। तो बताइए आपका आंसर आ गया कि नहीं आ गया दक्षिता?
यस सर, आ गया।
आइए अब जरा हम अपनी कॉपी का आंसर भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए सही आ गया कि नहीं आ गया, देखिए सचदेवा साहब सभी सही आ गया कि नहीं आ गया? तो बताइए आज के इस सवाल में किसी को कोई डाउट है क्या?
Yes sir, कर गया मैच।
सर।
हाँ जी,
सर ये जो कोल फ्यूल और गैस होता है सर इसे ऐसे लिखना चाहिए या to fuel and power account?
हाँ, नहीं नहीं, गोल गैस अलग लिख दो, जो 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 उसने अकाउंट खोल के दिया हम ऐसे लिख देंगे। एक्चुअली जो हमने ट्रायल बैलेंस में बनाया होगा हम तो वही कॉपी पेस्ट कर रहे हैं ना बेटा, एक्चुअली जिस नाम से अकाउंट खुला हम तो वही लिखेंगे, जो हमें सवाल में दिया हम तो वही लिखेंगे।
Okay sir. Yes sir. Okay sir.
और वैसे भी ना इतना किसी का ध्यान नहीं जाता, अगर फ्यूल कोल एंड गैस लिख देगी तब भी कोई दिक्कत नहीं, वो तो तेरा ये वाला आंसर देखेगा। ओके लो जी नंबर ले लो फटाफट।
तो बेटा आज की क्लास यहीं ओवर करते हैं, फ्राइडे को मिलते हैं ट्रेडिंग अकाउंट।
Okay sir.
आज फ्राइडे है यार, मेरा तो ना यार दिमाग ही ख़राब हो गया है। अब मंडे को क्लास लेंगे फिर, राइट? ओके बेटा, बाय।
सर आप आज की रिकॉर्डिंग डाल देना।
हाँ भेज रहा हूँ, भेज रहा हूँ मेरी बहन, भेज रहा हूँ, पैसे लिए पूरे, सब कुछ मिलेगा।
Thank you sir.
Okay.